aamaadmiparty के मुखिया Arvind Kejriwal अब एक्सपोज हो गए हैं। सत्ता में आने से पहले Arvind Kejriwal ने क्या नहीं कहा था। अपने आप को आम आदमी कहकर Arvind Kejriwal ने दिल्ली वालों से वोट तो ले लिया, लेकिन सत्ता मिलते ही आम से खास बन गए। सत्ता में आने से पहले Arvind Kejriwal ने जिन मुद्दों का विरोध किया था, अब वो वही कर रहे हैं। केजरीवाल ने ऐसा U-Turn लिया कि गिरगिट भी शर्मा जाए। Arvind Kejriwal ने पार्टी का गठन किया और नाम रखा aamaadmiparty। जब पार्टी बनी थी तो उसका एकमात्र उद्देश्य था कि देश की जनता को वैकल्पिक राजनीति से जोड़ना, किसी भी हालात पर लोगों को राजनीतिक भ्रष्टाचार से मुक्ति दिलाना, एक ऐसी सत्ता देना जिस पर जनता को भरोसा हो कि ये हमारे जीवन में कुछ बदलाव करेंगे। तमाम तरह के आरोप प्रत्यारोप के बीच अब ये बात साबित होने लगी है कि Arvind Kejriwal ने पार्टी सिर्फ अपने नफे नुकसान के लिए बनाई थी और उनका एकमात्र खालिस ध्येय था कि किसी भी तरह सत्ता पर काबिज रहना। हम आज आपको सिलसिलेवार तरीके से ये बताएंगे कि कैसे ये बात साबित होती है कि Arvind Kejriwal का एकमात्र लक्ष्य था कि किसी भी तरह सत्ता पर काबिज रहें। सबसे पहले Arvind Kejriwal ने कहा था कि हमारी पार्टी परिवार केंद्रित और व्यक्ति केंद्रित नहीं होगी, लेकिन आज हम देख रहे हैं कि कैसे Arvind Kejriwal ने जब से पार्टी बनाई है तब से पार्टी के संयोजक पद पर वही काबिज हैं और आपके संविधान में भी भारी बदलाव कर दिए गए हैं और Arvind Kejriwal की पार्टी व्यक्ति केंद्रित पार्टी बनकर रह गई है। दूसरी तरफ बात करें तो Arvind Kejriwal ने आपको धीरे-धीरे परिवारवादी दल के रूप में पहचान बना दी है कि उनकी पत्नी Sunita Kejriwal ने आपके संयोजक के जेल जाने के बाद फ्रंट फुट पर आकर बैटिंग करनी शुरू की और जब पार्टी ने गुजरात के स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी की तो उसने सबको चौंका दिया कि आप भी बन गई परिवारवादी दल, क्योंकि Arvind Kejriwal की पत्नी Sunita Kejriwal का नाम स्टार प्रचारकों की लिस्ट में दूसरे नंबर पर था। मतलब Arvind Kejriwal के बाद पार्टी में नंबर दो की नेता Sunita Kejriwal बन गई, जबकि मनीष सिसोदिया पंजाब के सीएम भगवंत मान से लेकर Sanjay Singh जैसे आपके बड़े नेता पीछे धकेल दिए गए। केजरीवाल ने भी अपनी पार्टी को कांग्रेस और दूसरे विपक्षी दलों की तरह परिवारवादी दल बना दिया। केजरीवाल भी aamaadmiparty को प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की तरह चलाना चाहते हैं। वहीं जब आपके पास मौका आया कि वो अपने समर्थित लोगों को राज्यसभा भेजे तो उन्होंने एनडी तिवारी और सुशील गुप्ता जैसे बिजनेसमैन को राज्यसभा भेज दिया और सरकारी पैसे से भी विज्ञापन देने से आपने परहेज नहीं किया, जिस पर कोर्ट से भी उन्हें खूब फटकार लगी। Arvind Kejriwal ने जो कांग्रेस की राजनीतिक जमीन पर अपनी फसल उगाकर अपनी सत्ता की पटकथा लिखी, विज्ञापन देने में कांग्रेस ही साबित हुई। कांग्रेस की तर्ज पर केजरीवाल ने भी अपना चेहरा चमकाने के लिए एक हजार तिहत्तर करोड़ रुपए खर्च कर दिए, जिसको लेकर बीजेपी ने खूब घेरा था केजरीवाल और उनकी सरकार को। केजरीवाल काम से ज्यादा विज्ञापन पर खर्च करते हैं, जिसको लेकर कोर्ट से भी फटकार लग चुकी है। Arvind Kejriwal की बात करें तो वो जब राजनीति में आए थे तो उन्होंने दिल्ली और देश के लोगों को आम आदमी की सरकार बनेगी ये कहकर सपने खूब दिखाए थे, लेकिन सत्ता मिलने के दस साल के भीतर भ्रष्टाचार के आरोप में Arvind Kejriwal सलाखों के पीछे पहुंच गए और अब कुर्सी से ऐसे चिपके हुए हैं कि जेल जाने के बाद भी सीएम पद पर बने हुए हैं। लेकिन सत्ता में आने से पहले Arvind Kejriwal कहते थे कि आरोप लगते ही नेताओं को अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। लेकिन अब Arvind Kejriwal राजनीति के मजे हुए वो खिलाड़ी बन गए हैं जिसके लिए सत्ता से बढ़कर कुछ भी नहीं है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।